Hello guys, welcome back to Jai maa family vlog. अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। सो गाइस, आज हम लोग बनाने वाले हैं मेथी और आलू की सब्ज़ी। सो, उसके लिए मैंने मेथी और आलू को धो के रख दिया है। उसके बाद हम लोग एक वेसल में तेल गरम करने को रख देंगे। तेल गरम होने के बाद हम लोग उसमें जीरा, जिंजर गार्लिक पेस्ट और कांदे ऐड कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने पहले ही कांदा और हरी मिर्च कट करके रखा था, वो मैंने अब ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद अब हम इसे ठीक से मिक्स कर लेंगे। जब तक कांदे का कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता, हमें उसे मिक्स कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं हमारे कांदे का कलर चेंज हो गया है। देखिए, चेंज होने के बाद हम लोग इसमें आलू ऐड कर लेंगे। आलू को भी हमें ठीक से मिक्स कर लेना है। आलू हम पहले इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि हमें आलू को अच्छी तरह पका लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने उसमें स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लिया है, आप भी ऐड कर लेना। उसके बाद हम लोग आलू को पका लेंगे। मैंने थोड़ी देर के लिए उसे ढक्कन मार के रख दिया था। उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने इसमें मसाले ऐड कर लिए हैं। इसमें मैंने गरम मसाला, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक और पीनट बटर भी ऐड कर लिया है। ये सब ऐड करने के बाद हम लोग इसे ठीक से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद आप देख सकते होंगे कि हमारा आलू का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। जब हम ये सब मसाले मिक्स कर लेंगे, देखिए मैंने मसाले अब मिक्स कर लिए हैं। आप हमारे आलू का कलर देख ही सकते हैं, चेंज हो गया है आलू का कलर। देखिए, आलू का कलर चेंज होने के बाद हम लोग उसमें मेथी ऐड कर लेंगे। मेथी ऐड करने के बाद हम लोग उसको मिक्स कर लेंगे। आलू और मेथी हम लोग अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। देखिए, हम लोगों ने मेथी को मिक्स कर लिया है अच्छी तरह। अब हमें इसे अच्छी तरह पका लेना है, तब तक हम लोग रोटी बना लेते हैं। मैंने इसे दूसरे चूल्हे पे स्लो आंच में रख दिया है। अब मैं रोटी बना रही हूँ। सो मैं घी यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कमेंट ज़रूर करिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। देखिए, हमारा ये बन गया है। अब मैं इसको लाट के रख देती हूँ। अब देख सकते हैं, मैं इसे पका लेती हूँ।
सो देखिए गाइस, मेरी रोटी तैयार हो गई है। मैं इसमें अभी घी लगा लेती हूँ और रख देती हूँ। और हमें मेथी को चेक करते रहना है, नहीं तो वो नीचे से जल जाएगी। हमें उसे थोड़ी थोड़ी देर में अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ये वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। देखिए हमारे रोटी पक गया है। हमें मेथी को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, नहीं तो वो नीचे से जल जाएगा। देखिए मैंने मेथी को मिक्स कर लिया है और अब हमारा मेथी और रोटी रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ये वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching my video. Okay bye guys.